Welcome back to notice job twenty में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए न्यू जॉब का नोटिफिकेशन लेकर आया हूँ। आज जो जॉब आया हुआ है कस्टम विभाग के तरफ से Mumbai में वैकेंसी निकाली गई है। फॉर्म के अंतिम तिथि तीस नवंबर लास्ट डेट दिया गया हुआ है। ये कस्टम विभाग के तरफ से Mumbai में ये वैकेंसी निकाली गई है। इसमें अब हवलदार एवं कर सहायक के पदों पर भर्ती लिया जाएगा। दसवीं और ग्रेजुएशन पास वाले पुरुष एवं महिला दोनों इस फॉर्म को भर सकते हैं। टोटल उनतीस पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है। फॉर्म ऑफलाइन माध्यम से है, फॉर्म निःशुल्क है, फॉर्म में कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। बट ये खेल कोटा के माध्यम से ही ये वैकेंसी निकाली गई है। जिन किसी के पास Sports Quota से संबंधित कोई भी सर्टिफिकेट है तो वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। हवलदार का ग्यारह पद दिया गया हुआ है जो अठारह से सत्ताईस वर्ष आयु सीमा मांगी गई है। अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक दिया जाएगा, दसवीं पास होनी चाहिए। कर सहायक का जो है अठारह हज़ार से सॉरी अठारह वर्ष से सत्ताईस वर्ष आयु सीमा मांगी गई है। पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ तक वेतन दिया जाएगा। ग्रेजुएशन पास तथा कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। कंप्यूटर पर आठ हज़ार प्रवेश प्रति घंटा की गति से आप लोगों को टाइपिंग करनी होगी। आयु की गणना तीस नवंबर दो हज़ार तेईस के अनुसार आप लोगों को किया जाएगा। आवेदन शुल्क जीरो रुपीज है, कोई भी शुल्क नहीं लग रहा है, Sports Quota के माध्यम से है आप लोगों को। और अगर आप लोग एसएससी जीडी की तैयारी करते हैं तो आपके लिए चक्षु प्रकाशन के तरफ
SSC GD constable का आप लोगों को चक्षु प्रकाशन की तरफ से बेस्ट बुक जारी किया गया हुआ है, जिसमें आप लोगों को 2800 प्लस प्रश्न मिल जाएंगे और पांच सॉलिड पेपर्स मिल जाएंगे, जिस साथ ही साथ आप लोगों को सिलेबस वाइज सिलेबस प्रश्न दिए गए हुए हैं, जिसमें आप लोगों को जैसे हो गया जीके हो गया है, रीजनिंग हो गया, मैथ हो गया, Hindi हो गया है। इसमें आप लोगों को 80 प्रश्न दिए जाएंगे, 160 नंबर के 60 मिनट के टाइमिंग आप लोगों को दिए जाएंगे। इतना ही नहीं, आप लोगों को देखिए सिलेबस वाइज सिलेबस दिया गया हुआ है, सिलेबस वाइज सिलेबस बांट दिया गया हुआ है, सिलेबस कौन से सिलेबस से कितना प्रश्न आएंगे इस सारे जानकारी दिया गया हुआ, सिलेबस वाइज सिलेबस किया हुआ। साथ ही आप लोगों को देखिए ये प्रैक्टिस सेट है, प्रैक्टिस सेट में आप लोगों को सॉलिड पेपर दिया गया हुआ। इसके साथ साथ देखिए शॉर्ट में भी आंसर दिया गया हुआ और थ्योरी के साथ भी आंसर जारी किया गया हुआ है। ये शॉर्ट आंसर है, देखिए थ्योरी के साथ भी जारी किया गया हुआ है, प्रश्न का आंसर दिया गया हुआ। साथ ही आप लोगों को दो प्रैक्टिस सेट बुक भी है, चक्षु प्रकाशन का प्रैक्टिस सेट है जो आप लोगों को 20 प्रैक्टिस सेट दिया जाएगा। बहुत से प्रश्न भी हैं और इस 2023 की तैयारी करने वाले स्टूडेंटों के लिए बेहतरीन बुक है। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से भी ले सकते हैं। और ये नज़दीकी सेलर के पास भी उपलब्ध है, ऑनलाइन माध्यम से भी इस बुक को परचेस कर सकते हैं, वहाँ भी उपलब्ध करवाया गया हुआ है।
Havaldar पद के लिए पुरुष का एक आवेदकों का एक संतावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होनी चाहिए, सीना इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। और आप लोगों को दौड़ लगानी है 1600 मीटर 15 मिनट में आप लोगों को पूरी तय करनी है। महिला के एक बावन हाइट मांगी गई है, बयालीस किलो वजन आप लोगों को होनी चाहिए, एक किलोमीटर की दूरी 20 मिनट में तय करनी होगी महिला कैंडिडेट को। डाक द्वारा देखिए भेजने का पता दे दिया गया हुआ है, Maharashtra का पता 30 नवंबर लास्ट डेट दिया गया हुआ है। आप इसमें केवल डाक के माध्यम से ही भेजिएगा, स्पीड पोस्ट या पंजीकरण डाक के माध्यम से भेजिएगा, खुद से व्यक्तिगत नहीं दीजिएगा या किसी कुरियर नहीं कीजिएगा, सिर्फ डाक द्वारा ही भेजिएगा। आवेदन में क्या क्या सर्टिफिकेट लगेगा चलिए मैं आप लोगों को बतला देता हूँ। पहला तो आप लोगों को जो शैक्षिक प्रमाण पत्र दसवीं के मांग रहा है तो दसवीं के दीजिए, ग्रेजुएशन के मांग रहा है तो ग्रेजुएशन के दीजिए, जन्म तिथि है तो दसवीं का प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, खेल प्रमाण पत्र, दो अतिरिक्त पासपोर्ट आकार का रंगीन फोटो दे दीजिएगा, एक फॉर्म में भी चिपका दीजिएगा, एक स्वयं का पता लिखा हुआ बिना टिकट लगे लिफाफा डाल दीजिएगा, एक लिफाफा स्वयं का पता के साथ लिखिएगा क्योंकि आपको एडमिट कार्ड रिटर्न दिया जाएगा। आवेदन वाले लिफाफे पर पोस्ट पोस्ट एवं कैटेगरी अवश्य लिख दीजिएगा। Sports Quota के माध्यम से वैकेंसी है। आप लोगों को कोई भी स्पोर्ट आता हो, जैसे में हॉकी, वॉलीबॉल, क्रिकेट, जो भी हो आपका इसमें दिया गया हुआ है, इसमें से किसी एक में भी आता हो तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आवेदन ने खेल आवेदन के खेल योग्यता 1 जनवरी 2020 से 30 अक्टूबर 2023 तक प्राप्त की हो। मतलब बोल दिया गया हुआ कि 1 जनवरी 2020 से लेकर एक 30 अक्टूबर 2023 तक प्राप्त किया गया हुआ खेल कोटा सर्टिफिकेट वही इस आवेदन को भर सकता है। आवेदन के सभी कॉलम केवल काले पेन से अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में भरिएगा। अधिक जानकारी के लिए आप, आपको लगता है कि ये झूठ है ये सच है तो ये 28 अक्टूबर के Times of India Mumbai paper में आप देख सकते हैं। इसमें कस्टम विभाग के तरफ से Mumbai में Sports Quota के माध्यम से ये वैकेंसी निकाली गई है। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।